Welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एनिमल्स कितने टाइप के होते हैं according to their food habits, मतलब उनकी खाने की आदतों के हिसाब से आप उन्हें कितने पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हो। बेसिकली पांच टाइप के होते हैं एनिमल्स अगर हम उनकी फूड हैबिट्स की बात करते हैं। कैसे आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हो सब में, और कुछ एग्जाम्पल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी। तो वीडियो बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, पूरा ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले बात करती हूँ, पहले होते हैं हर्बीवोरस। हर्बीवोरस वो एनिमल्स होते हैं जो, जैसे कि इसके नाम से ही आ रहा है ना, हर्ब, मतलब जो प्लांट्स खाते हैं, पेड़ पौधे खाते हैं, वो होते हैं हर्बीवोरस। Carnivorous, carnivorous वो एनिमल्स होते हैं जो मांस खाते हैं। चलिए मैं आपको समझाती हूँ। सिर्फ ना सिर्फ डेफिनेशन हम लोग देखेंगे, हम लोग देखते हैं बुक से, ताकि आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाए कि क्या होता है और कौन से एग्जाम्पल्स होते हैं। देखिए ये जो बुक है ना, ये मेरी दिशा की है, क्लास फोर्थ की। तो फोर्थ में ये उसे इंट्रोड्यूस हुआ है कि फूड हैबिट्स के हिसाब से हम कितने तरीकों में बांट सक, कितनी क्लासीफाइड कर सकते हैं, कितने तरीके से। तो ये है हर्बीवोरस, carnivorous, omnivores. बेसिकली यही तीन मेन होते हैं, बट मैं आपको पांचों बताने वाली हूँ। हर्बीवोरस वो होते हैं जो प्लांट ईटर होते हैं, जिन्हें बोला जाता है हर्बीवोरस। सबसे आसान तरीका है कि इसमें है हर्ब, हर्ब मतलब होता है पेड़ पौधे। तो वो एनिमल्स जो सिर्फ पेड़ पौधे खाते हैं वो होते हैं herbivorous. Cow, goat, horse, deer and elephant, ये सिर्फ खाते हैं प्लांट्स, तो ये है हर्बीवोरस। अगर आप बात करेंगे इनके टीथ स्ट्रक्चर की, तो इनके जो फ्रंट के टीथ होते हैं वो काटने के लिए बने होते हैं, मतलब खाने को अपने तोड़ने के लिए बने होते हैं, और पीछे के जो दांत होते हैं ये ग्राइंड करने के लिए बने होते हैं, मतलब चबाने के लिए बने होते हैं। ठीक है जी। सेकंड देखते हैं, सेकंड है carnivorous. Carnivorous वो एनिमल्स होते हैं जो मांस खाते हैं, मतलब मीट खाते हैं। Lion, tiger, fox and lizards are meat eater और carnivorous जिन्हें हम बोलते हैं। इनके टीथ बहुत ज़्यादा शार्प होते हैं, और ऐसा नहीं है कि सिर्फ एनिमल्स ही carnivorous होते हैं, कुछ बर्ड्स भी होते हैं जो carnivorous होते हैं, जिनमें है ईगल और काइट्स, मतलब चील और जो होती है ना, चील और काइट्स को हिंदी में बोलते हैं I think बाज। जी हाँ, इनकी बहुत ही शार्प चोंच होती है और पंजे होते हैं, जिससे इन्हें बहुत ही हेल्प मिलती है अपने मांस को तोड़ने में, अपने खाने को तोड़ने में। इनकी आईज बहुत ज़्यादा शार्प होती हैं। नेक्स्ट होता है ओमनीवोरस। ओमनीवोरस वो होते हैं जो कुछ भी खाते हैं, मतलब जब उनको मिलता है ग्रास तो वो घास भी खा लेते हैं, जब उनको मिलता है मीट तो वो मीट भी खा लेते हैं। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल देती हूँ बियर का। बियर प्लांट्स भी खाता है बट बियर फिश भी खा लेता है। तो मतलब जैसा खाना मिलेगा वो वैसा खा लेगा वाला हिसाब है। तो ओमनीवोरस वो एनिमल्स होते हैं जो दोनों चीज़ खाते हैं, like bear, crow, pigs, cockroaches are omnivorous. These animals eat both plant and animals. Fourth type होती है scavengers. Scavengers वो बर्ड्स और एनिमल्स होते हैं जो बचा कुचा मांस खाते हैं। जैसे मान लो जंगल में टाइगर ने, लॉयन ने किसी का शिकार किया, उन्होंने पूरा खाना खा लिया, बट उस जो एनिमल का शिकार किया था ना, उसकी डेड बॉडी में कुछ मांस छूट गया है, वो ये खाते हैं। इनमें एग्जाम्पल होते हैं वल्चर्स। वल्चर्स कभी भी खुद शिकार नहीं करते, वो जो भी बड़े एनिमल्स, जो भी एनिमल्स जो होते हैं ना, carnivorous एनिमल्स, जो भी शिकार करते हैं ना, उसका मीट जो बच जाता है वो खाते हैं। ये कभी भी खुद शिकार नहीं करते हैं। They feed on dead animals, वो मरे हुए जानवरों को खाते हैं, शिकार खुद से नहीं करते हैं। इनकी बहुत ही स्ट्रॉन्ग चोंच होती है ताकि ये उस डेड बॉडी में से फ्लश को अलग कर सकें बहुत ही आराम से। फिफ्थ टाइप जो होती है वो होती है parasites. बेसिकली parasites क्या होते हैं? Parasites आपकी बॉडी के अंदर और बाहर, एनिमल की बॉडी के भी अंदर और बाहर दोनों में ही रहते हैं और उन्हें खाते हैं, मतलब अंदर से आपकी बॉडी को ख़त्म करते हैं। कई parasites जो हम लोगों ने भी देखे हैं वो भी मैं आपको बता देती हूँ, जैसे कि बेड बग्स, खटमल और लीस। लीस मतलब होता है जो हमारे सर में जूं हो जाती है ना, बच्चों के सर में बहुत ज़्यादा हो जाती हैं, वो भी क्या करती हैं, वो भी आपके सर से चिपक जाती हैं और आपका खून चूसना शुरू कर देती हैं। They suck blood and eat the digestive food inside the body of the host. तो ये होते हैं पांच टाइप के एनिमल्स की कैटेगरी। तो I hope इस वीडियो से अगर आपको थोड़ी सी भी नॉलेज मिली है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेंगे। Thank you, thanks for watching, bye.